हे गाईज नमस्ते मैं नुक मारी स्वागत आप सभी का हमारी यूटूब जैनल तनर सिंग बिहार में आज का हमारा टॉपिक है भुरुन का विकास गर्भा आवास्था के 21 हपते में चलिए शुरू करते हैं अब आपकी सिसु का वजन करीब 360 कराम और लंबाई करीब 26.7 सेम यानि की 10.5 इंच हो गया है यानि अब वह लगभग एक गाजर जितना हो गया है उसकी तचा पारदर सी और धीरे धीरे गुलाबी से लाल हो रही है क्योंकि अंदर कोसी काएं कैपिलरी बंड रही होती है उसकी भौवे अब घनी हो रही है और उसके होट अधिक अश्ट प धूम रही है यदि आपको गर्ब के भीतर शिसू की हल चल महसूस होने लगी है तो आप आने वाले हपतों में और अधिक हल चल की उमीद कर सकती है जल्द ही आपको लगेगा कि शिसू अंदर मार्शल आर्ट का अभ्यास कर रहा है क्योंकि शुर्वाती फरप्राहट के बा वह कम समय के लिए मगर बार बार सोता और जागता है पूरी गर्भा अवस्था की दौरान आपकी प्लासेंटा बढ़ती रहती है और इस सब्ताह तक वह आपके शिसू से भी भाड़ी हो गई है इस चरन से आपके शिसू की प्लासेंटा की बढ़त को पीछे छोड़ देग कुछ जरूरी बात थी जिनका की आपको इस समय ख्याल डखना चाहिए अब आप अपनी गर्भा अवस्था के आदे चलन को पार कर चुकी है अब सही समय है कि आप इस बात पर विचार करेंगी आप अपनी डिलिबरी कहां कराएंगी यदि आपने अभी तक इसके लिए अस स्पेशियों में कसाव सब महसूस करें तो चिंतित ना हो या परसब सुरू होने का संकेत नहीं है ये बीच बीच में होने वाले संकुंचन जो अकसर पीरादायक नहीं होते हैं गर्भा अवस्था के बीच अबधी में पहुँचने पर महसूस होने वाले ये संकुंचन पर सब के समय तक समय समय पर होते रहते हैं यदि आपकी चाल धाल में बदला हो या आपका सरी धीला डाला बेड होल सा महसूस करें और साथ में अनलक्छन भी हो जैसे की दर्द धूंदला दिखाई दीना या हाथों वा पैरों में सूजन तो अपनी डाक्टर को जरूर दिखाए हो सकता है ये आपकी गर्भा अवस्था का समान हिसा हो मगर ये लग्चन प्री एकलेम्सिया के संकीत का भी हो सकता है इसलिए बहतर है कि आपको डाक्टर से सलाह लेनी चाहिए इसी के साथ आज का हमारा यह टॉपिक यहीं भी समाब्द होता है मिलते हैं दूसरी वीडियो में दूसरी टॉपिक के साथ तब तक आप अपना ख्याल रखें और स्वस्त रहें स्वस्त भारत संब्रीद भारत एक कदम स्वास्त की ओर